नमस्ते, अगर आप ये विडियो देख रही हैं, तो आप अपनी जिंदिगी के एक ऐसे मुकाम पर खड़ी हैं, जहां से आगे जाने के और प्रगती करने के सभी मार्ग खुलने वाले हैं। मुबारक हो, आप एक CRP हैं। CRP मतलब तो कई बार आपने सुना होगा, Community Resource Person, यानि वो व्यक्ति जो पूरे गाओं के हर कदम पर सहयोग का माध्यम होगा, वो आप हैं, अपने गाओं के विकास के लिए जिम्मेदार और इस पर्योजना की रीड की हड़ी। पर्योजना के बारे में आप समझ ही गई होंगी। अब जानते हैं कि इसमें आपकी क्या भूमिका है। पर्योजना से जोड़ पाएंगी, सरकारी योजनाओं का लाब दिला पाएंगी और हम मिलकर ये आंकलन भी कर पाएंगे कि हम किस हद तक इस पर्योजना में सफल हो रहे हैं। तीसरा, समुदाय के किसानों को जोड़ कर उनके साथ काम करने के लिए आप उनके साथ संगठन बनाएंगी। घबराये मत, संगठन क्या है, कैसे बनेगा, इन सब की ट्रेनिंग आपको मिलेगी। ये तो जानते हैं ना, कि एकता में ही बल है, तो एक-एक व्यक्ति के साथ काम करने की जगा, आप गाओं में महिलाओं के साथ संगठन बनाकर उनके साथ बैठक करेंगी। चौथा, बैठक में विबिन प्रकार की चर्चाएं होती हैं, और उसे सफलता पूर्वक करने के लिए पर्योजना वीडियो का प्रयोग करती है, जिससे जानकारी किसानों तक पहुँचाई जा सके। तो आप ही खुद ट्रेनिंग के माध्यम से इतनी कुशल हो जाएंगी कि समुदाय में खुद विडियो दिखा कर किसानों को जागरूप कर सके और उनकी आमदनी और जीवन शैली सुधारने में उनकी मदद कर सकेंगी। पांचवा, ये तो आप जानते ही है कि सरकार की कई सारी योजनाएं ग्रामीन विकास के लिए बनाई जाती हैं। लेकिन दुर्भाग ये है कि इन में से जादातर योजनाओं की जानकारी और प्रयोग गाउन तक नहीं पहुँच पाता है। तो अब आप इस परयोजना की मदद से किसानों को योजनाओं के बारे में सही जानकारी दे पाएंगी ताकि वो उनका पूरा लाव उठा सकें। छटा, आप किसानों को, अपने गाउं को और समाज को पानी की बचत करने में भी मदद करेंगी। सात्वा, आप किसानों को परयोजना के माध्यम से बने किसान संसाधन केंद्र यानी FRC से भी जोडने में मदद करेंगी। ताकि उन्हें उचित दाम, उचित क्वालिटी और उचित समय पर खेती किसानी के लिए भरोसे का सामान और सहायता मिल सके। और पूरे गाउं का भला हो सके। झाले लिए झाले ड्ली बाले प्लाइब टो किसानी का सुछपश